आज के वीडियो में हम लोग 12th Biology का सेकंड सेट पढ़ रहे हैं हिंदी मीडियम का। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, इनमें से कौन सा भाग अगुणित है? इनमें से कौन सा भाग अगुणित है? तो यहाँ पर दिया हुआ है डिम्ब यानी अंड, और अंड जो है वो एन होता है यानी अगुणित होता है। युग्मनज टू एन होता है द्विगुणित, अध्यावरण भी टू एन होता है यानी द्विगुणित होता है, और न्यूक्लियस भी टू एन होता है। अगला क्वेश्चन, एक एलील है, इसमें एलील किसे कहते हैं? तो जीनों के वैकल्पिक प्रकार को, जीनों के वैकल्पिक प्रकार को एलील कहते हैं। जैसे capital T capital T, capital T small T, small T small T या कैपिटल आर कैपिटल आर, इस तरह का जीन होता है। एक लक्षण का दो जीन होता है और जीनों के अल्टरनेट फॉर्म को क्या कहते हैं? एलील। अगला क्वेश्चन, आपस में जुड़े आहार श्रृंखला का समूह क्या कहलाता है? आपस में जुड़े आहार श्रृंखला के समूह को कहा जाता है आहार जाल, आहार जाल कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, कवक एवं उच्च कुल के पौधे की जड़ के बीच बनने वाले सहजीवी संबंध को क्या कहते हैं? कवक यानी फंगस उच्च पादप के रूट के साथ अगर जुड़ जाता है तो उसको कहते हैं माइकोराइजा यानी कवक मूल कहा जाता है इसे, कवक मूल। जबकि अगर कवक यानी फंगस शैवाल के साथ बैठ जाता है, शैवाल के साथ एक साथ मिलकर दोस्ती करता है तो उसको कहते हैं लाइकेन। अगला क्वेश्चन, जैम्यूल्स पाए जाते हैं, जैम्यूल्स किसमें पाए जाते हैं? तो जैम्यूल्स पाए जाते हैं स्पंज में, स्पंज में पाए जाते हैं। जबकि हाइड्रा में होता है मुकुलन, हाइड्रा में होता है मुकुलन। और पेनिसिलियम में जनन होता है कोनिडिया के द्वारा, कोनिडिया एक बीजाणु होता है, कोनिडिया के द्वारा। ईस्ट में जनन होता है मुकुलन के द्वारा, ईस्ट में जनन, जनन होता है मुकुलन के द्वारा। अगला क्वेश्चन, अगर एक सामान्य मनुष्य एक लड़की से, लड़की जो हीमोफीलिया की कैरियर है से शादी करता है तब क्या होगा? एक सामान्य पुरुष है यानी एक्स वाई इसमें होगा, और एक महिला है जिसमें एक पर बीमारी है एक पर बीमारी नहीं यानी कैरियर है, तो इसके जो 50% पुत्र होंगे वो हीमोफीलिया बीमारी से ग्रसित होंगे और ये 50% पुत्र को बीमारी नहीं होगा। अगला क्वेश्चन, एक आहार श्रृंखला में शाकाहारी है। एक आहार श्रृंखला में शाकाहारी कौन होता है? तो जो पहले उत्पादक को खाता है, उत्पादक, उत्पादक कौन होता है? घास यानी हरे पादप। हरे पादप को जो खाता है उसे कहते हैं प्राथमिक उपभोक्ता यानी प्राइमरी कंज्यूमर ही होता है क्या? शाकाहारी। अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन सा जैव उर्वरक धान के खेत में उपयोग होता है? तो धान के खेत में पाए जाने वाले उर्वरक कौन से होते हैं? साइनोबैक्टीरिया, जिसे नील हरित शैवाल भी कहा जाता है, नील हरित शैवाल। अगला क्वेश्चन, इनमें से किस पौधे में क्लिस्टोगैमी पाया जाता है? क्लिस्टोगैमी ऐसा पुष्प होता है जो कभी खिलता नहीं है, हमेशा बंद ही रहता है, तो क्लिस्टोगैमी का उदाहरण है कॉमेलिना। अगला क्वेश्चन, डीएनए का वह भाग जो अपने स्थान को बदल सकता है उसे क्या कहते हैं? ट्रांसपोजन कहा जाता है। ऐसा भाग जो अपने स्थान को बदलता है उसे कहते हैं ट्रांसपोजन। और डीएनए का वह भाग जो प्रोटीन का संश्लेषण नहीं करते हैं उसे कहते हैं क्या? इंट्रॉन। और जो प्रोटीन बनाएगा उसे कहते हैं एक्सॉन। अगला क्वेश्चन, एक पारिस्थितिक तंत्र के जैविक कारक हैं। एक पारिस्थितिक तंत्र के जैविक कारक कौन से होते हैं? तो पारिस्थितिक तंत्र के जैविक कारक होते हैं उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक, तीनों। अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन सा बैक्टीरिया दूध को दही में बदलता है? दूध को दही में बदलने के लिए एल ए बी की आवश्यकता होती है, लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया का। और लैक्टिक एसिड कौन स्रावित करता है? लैक्टोबैसिलस। अगला क्वेश्चन, लीची, लीची का कान खाने वाला भाग कौन सा होता है? तो लीची का खाया जाता है एरील, जबकि आम बोलेगा तो आम का खाते हैं कौन सा? मेसोकार्प, आम का।
उसके बाद एंडोस्पर्म किसका खाते हैं? नारियल का। नारियल का एंडोस्पर्म खाते हैं। अगला क्वेश्चन, चौसठ कोडॉन, चौसठ कोडॉन में से कितने, चौसठ कोडॉन में से कितने अमीनो अम्ल के लिए कोड होते हैं? तो कोडॉन होता है पूरा चौसठ, जिसमें से तीन कोडॉन जो होता है रोकने वाला होता है, ये U A A, U G A और यू ए जी, जबकि सिक्सटी वन कोडॉन जो होता है बीस प्रकार का अमीनो अम्ल बनाता है, बीस प्रकार का, यानी इकसठ कोडॉन होगा। अगला क्वेश्चन, पारिस्थितिक, पारिस्थितिक तंत्र के अंदर ऊर्जा का प्रवाह, पारिस्थितिक तंत्र के अंदर ऊर्जा का प्रवाह एक जीव से दूसरे जीव में किस रूप में होता है? तो वो रासायनिक पदार्थ के रूप में होता है। अगला क्वेश्चन, बैक्टीरिया की खोज किसने की थी? बैक्टीरिया की खोज ल्यूवेनहॉक ने किया था। जबकि अगर देगा कोशिका की खोज किसने की तो रॉबर्ट हुक। मृत कोशिका की खोज किसने की? Robert Hooke. अगला क्वेश्चन, कौन सा कथन सत्य है? तो कौन सा कथन सत्य है? तुल्य रूपता यानी समवृत्ति अंग जो होता है अभिसारी विकास पर आधारित होता है। समवृत्ति अंग जो होता है वो किस पर निर्भर करता है? अभिसारी विकास पर। अगला क्वेश्चन, किसने कहा था कि जीवों, जीवन रूपों का विकास अंग के उपयोग और अनुपयोग के कारण होता है? तो जीवों में अंग का विकास किसके अंग के उपयोग और अनुपयोग के सिद्धांत किसने दिया था? लैमार्क ने। लेकिन बोला था, डार्विन ने बोला था कि प्राकृतिक वर्ण का सिद्धांत होता है, प्राकृतिक वर्ण का सिद्धांत ये बताया था। अगला question, Thomas Malthus, Thomas Malthus के कार्य हैं। तो थॉमस माल्थस ने पॉपुलेशन यानी समष्टि के संदर्भ में अपना अध्ययन किया था। अगला क्वेश्चन, शकरकंद, शकरकंद तथा आलू उदाहरण है किसका? विकास के आधार पर। तो शकरकंद बनता है किससे? मूल से, जबकि आलू बनता है किससे? तना से। तो इसका आकार तथा संरचना, आकार तथा संरचना अलग अलग है, परंतु कार्य एक ही है, भोजन देना। तो कैसा अंग हो जाएगा? तो अंग हो जाएगा सेम रहेगा, तो तुल्य रूपता मतलब समवृत्ति अंग के रूप में जाना जाएगा।
अगला क्वेश्चन, एस एल मिलर थे। एस एल मिलर ने क्या काम किया था? तो एस ए मिलर थे एक अमेरिकन वैज्ञानिक, अमेरिकन वैज्ञानिक थे। इन्होंने जैव विकास के रासायनिक सिद्धांत का प्रायोगिक अध्ययन किया था। जैव विकास के रासायनिक, जैव विकास का रासायनिक प्रायोगिक अध्ययन किया था। अगला क्वेश्चन, प्राकृतिक वर्ण सिद्धांत किसने दिया? तो प्राकृतिक वर्ण का सिद्धांत दिया था किसने? डार्विन ने, डार्विन ने दिया था। अगला क्वेश्चन, समजातीय संरचना वे होते हैं जिनके क्या होना चाहिए? तो समजात अंग उन्हें कहा जाता है जिनका आकार तथा संरचना समान हो परंतु कार्य अलग हो। शारीरिक संरचना समान हो लेकिन क्रियाकलाप में वो क्या हो? भिन्न हो। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन ह्यूमरल प्रतिरक्षा के लिए जिम्मेदार है? तो ह्यूमरल प्रतिरक्षा किससे मिलता है? बी लिम्फोसाइट से। ह्यूमरल प्रतिरक्षा जो है ह्यूमरल मेडिएटेड इम्यूनिटी देता है कौन? बी लिम्फोसाइट। जबकि सेल मेडिएटेड इम्यूनिटी देता है कौन? T lymphocyte. अगला क्वेश्चन, कोकीन किससे प्राप्त होता है? कोकीन प्राप्त किया जाता है किससे? एक पौधा होता है जिसका नाम है इरिथ्रोजाइलम कोका। इरिथ्रोजाइलम कोका से प्राप्त होता है कौन सा? कोकीन प्राप्त होता है।